जैसे कि नवरत्री तो चली रहें और बहुत सारे लोगों के व्रत भी होंगे। जब भी कुछ मीठा बनाने वाली बात होती है ना ब्रतों में तो सबसे पहला दमाग में आता है कि साबु दाने खीर बना लेते हैं। खीर तो खाते ही रहते हैं खीर ही क्यों तो आज हम बहुत ही यूनिक सी टेश्टी सी रेसिपी बनाएंगे जो कि जटपट से बन जाएगी और बहुत ही आसान है अगर आप बिगनर से तो भी आप बना पाएंगे वीडियो अची लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल थाने लिए उतना ही गर्म पानी डाल करके मैं ऐसे पीस मिनट के लिए ढगBlack दूगे अब इसमें हमें चीनी नहीं डालनी है इसलिए मैं यह मिस्टरी डाल रही हूं क्योंकि इसमें फेस्ति के लिए अच्छी नियूνती लेकली इसको पीस लेंगे पीस करके बस इस स्पादाम और खर्बूजे के बीज लिए हैं आपको जो भी ड्राइब पसंद है वो और ले सकते हैं और अगर इसकिप करना चाहते हैं नहीं पसंद हैं तो आप छोड़ भी सकते हैं पर थोड़े से में मखानी भी भून लोंगी अगर आप मुफली खाते हैं वरत में तो मैंने जो है बूना है 20 मेट हो गए हैं और यह अच्छे से इन्होंने सारा पानी सौक लिया है और यह फूल गए हैं तो हम इन्हें मिक्सी के जार में डाल करके इनको पेश्ट बना देंगे इनको अच्छे से पीस देंगे अब देखें यह काफी ठिक लग रहा होगा आपक करते हैं उससे भी करर बहुत अच्छा था है या फिर आगा पाईटी बनाना चाहते हैं कुछ नहीं डालना चाहते तो यह आपकी मर्ज अगर आप कुछ भी नहीं डाल रहे हैं तो 6-7 चमच ऐसे ही दूद डाल दें दूद गरम होना चाहिए और जो हमने मिसरी पीसी थी व यह से ना टेश्ट बहुत ही अच्छा आता है तो अगर आपके पास है तो आप जरूर डालिएगा अब यह जो हमारा बैटर बन करके तयार है अब यह जो हमने ड्राइफूर्स बूने थे ना इन सभी को डाल देंगे और सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे बैटर में बस अब यहां पर कोई भी खाली बरतन आप ले लीजेगा और उस पर मैं थोड़ा सा देशी घी लगा रही हूं अगर आप नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा क्योंकि यह जो साबुदाना होता है अपने आप में ही चिप चिपा होता है तो यह चिपके का वैसे भी नहीं लेक वाली होती है इस पर यह जो हमने बैटर बनाया है इसको रख करके ढख करके 30 मिट के लिए छोड़ देंगे फ्लेम हमें फुल ही रखना है तो 30 मिट हो चुके हैं अब देखेंगे अपने बैटर को यह बिल्कुल भी नीचे पक रहा है काफी अच्छे से यह सेट हो चुका ह पक गया है तो इसको ठंडा होने के बाद में आप पलट दीजिएगा प्लेट में बहुत ही यूनिक रेस्प यह बहुत ही टेश्टी बनती है अगर आपने एक फ़र बना ली ना तो व्रत क्या बिना व्रत के भी इसको बनाना पसंद करेंगे इसका स्वात भूलनी बिल्कुल ही मूँ में डालते ही घुल जाने वाली तो यह हमारा बन चुका है साबुदाने का केक जो की खाने में बहुत ही इकलेसियस होता है बच्चों को बड़ों को सभी को बहुत पसंद आता है तो इस पार साबुदाने की खीर की जगा आप इस रेसिपी को जरूर ट् येगा.